अस्सलामुअलैकुम, welcome in the kitchen with Fahmida. आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो एक कोरियन डिश की रेसिपी है। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी hotteoks की रेसिपी। इसके लिए मैं दो फिलिंग्स प्रिपेयर करूँगी। एक फिलिंग वेजिटेबल की होगी और एक फिलिंग शक्कर और nuts की होगी। तो चलें चलते हैं आज की रेसिपी की तरफ। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और पास दिए हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलें स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। सबसे पहले मैं डो प्रिपेयर कर लूँगी और डो प्रिपेयर करने के लिए मैंने हाफ़ कप मिल्क लिया है, फ्रेश मिल्क बाउल में, और हाफ़ कप ही मैंने पानी ले लिया है। और दोनों चीज़ें ही, दूध भी और पानी, दोनों मैंने नीम गर्म ली हैं। वन टीस्पून जाएगी इसमें चीनी, हाफ़ टी स्पून जाएगा नमक, वन टीस्पून जाएगा baking powder. विस्कर की मदद से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें जाएगा टू टीस्पून यीस्ट, खमीर। इसको भी विस्कर की मदद से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यीस्ट को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें डाल दूंगी two tablespoon melt butter. Two tablespoon अब इसमें जाएगा cooking oil, आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। अब इस लिक्विड के मिक्सचर को मैं पंद्रह से बीस मिनट तक रेस्ट पे रख दूंगी रूम टेम्परेचर पर ही। ये देखें जी, बीस मिनट बाद यीस्ट और baking powder इसमें एक्टिवेट हो चुका है नीम गर्म दूध और पानी में। और अब मैं इसमें डाल दूंगी मैदा दो कप। अब इसको विस्कर की मदद से अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और इसमें जो थोड़े थोड़े से लम्स वगैरह भी बनेंगे उनको भी हम अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर देंगे। ये देखें जी, इसकी आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कि मैंने जिस तरह हम नॉर्मल डो बनाते हैं थोड़ी सी हार्ड, मैंने वैसी नहीं बनाई, थोड़ी सी ये सॉफ्ट में है। और इस तरह से इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। जितना ये स्मूथ हो सके आपने कोशिश करनी है उतना इसको मिक्स कर लें अच्छी तरह से। और अब मैं इसको एक घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पे ही थोड़ी गर्म जगह पे रेस्ट के लिए रख दूँगी।
अच्छा जी, जब तक डो को मैंने रेस्ट पे रखा हुआ है तब तक हम इसकी फिलिंग प्रिपेयर कर लेते हैं। और आज मैं दो तरह की इसमें फिलिंग करूँगी। एक के लिए आ, मैंने यहाँ पे चार से पाँच अदद बादाम लिए हैं और चार से पाँच अदद ही मैंने वॉलनट्स लिए हैं, अखरोट लिए हैं और उनको नाइफ़ की मदद से बारीक बारीक सा काट लिया। इसमें मैं, मैं डाल दूँगी शक्कर। तीन से चार टेबलस्पून मैं इसमें शक्कर डाल दूँगी। आप ब्राउन शुगर भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखें जी, इसको मिक्स करके हम साइड पे रख लेंगे। ये प्रिपेयर हो गई हमारी एक फिलिंग। अब इसकी दूसरी फिलिंग के लिए मैंने ली हैं दो अदद आलू, जिनको मैंने मैश कर लिया है बॉईल करके। इसमें मैं डाल दूँगी शिमला मिर्च और गाजर बारीक बारीक सी कटी हुई। अगर आप कद्दूकश कर लें तो ज़्यादा बेहतर है। इसमें मैं डाल दूँगी स्पैगेटी। स्पैगेटी को मैंने बहुत ही छोटा छोटा सा करके फिर बॉईल किया है नमक और ऑयल डाल के। और अब इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। एक फिलिंग मैं शक्कर और nuts की कर रही हूँ और एक फिलिंग मैं वेजिटेबल्स की कर रही हूँ। आप अपनी मर्ज़ी से कुछ और फिलिंग भी इसके लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। हस्ब ज़ायका जाएगा इसमें नमक और हस्ब ज़ायका ही जाएगी इसमें काली मिर्चें। मिक्स कर लेंगे इसको और ये दोनों फिलिंग्स हमारी प्रिपेयर हो चुकी हैं। देखिए जी, वन एन आवर हो चुका है और डो बिल्कुल रेडी हो चुकी है और अब हम इसके hotteoks बनाना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हाथों को आपने ऑयल के साथ या घी के साथ थोड़ा सा ग्रीस कर लेना है ताकि डो आपके हाथों को ना चिपके। hotteoks बनाने से पहले मैंने यहाँ पे फ्राई पैन में ऑयल रख दिया है और इतना हमने ज़्यादा ऑयल नहीं रखना, इसको डीप फ्राई नहीं करना बल्कि शैलो फ्राई करना है। और इतना मैंने ऑयल डाला है कि ये हाफ़ डिप हो जाए उसमें। और पहले ही इसको मैंने चूल्हे पे रख दिया है ऑयल को गर्म होने के लिए। सबसे पहले इस तरह से आपने थोड़ी सी डो लेनी है और हाथ पे इस तरह से इसको फैला लेना। जो हमने शक्कर और nuts का मिक्सचर रेडी किया है उसको इसमें फ़िल करके इस तरह से इसको बंद कर देना। कोई भी साइड इसकी ओपन ना रहे, इस तरह से इसको ट्विस्ट दे देना है और इसको अच्छी तरह से बंद कर देना।
ऑयल गरम होगा और डाल देना है आपने ऑयल में। ये देखें, ऑयल इतना गर्म होना चाहिए कि ये साइड से बस हल्का सा सिज़ल करे। ऑयल ज़्यादा गर्म होगा तो ये ब्लैक हो जाएगा और अच्छा क्रिस्पी नहीं बनेगा। हीट भी मैंने इसकी लो रखी हुई है और दो से तीन मिनट इसको ऐसे ही हम पकने देंगे। इसी तरह मैं बाकी भी बना के इसमें डाल दूँगी। ये देखें जी, जब हल्का सा ये पक जाए और आप इसको इजीली इस तरह से टर्न कर दें और किसी भी स्पून या किसी भी चम्मच की मदद से मैंने मैशर यूज़ किया है और इस तरह से इसको हल्का सा प्रेस कर देना है आपने, ताकि हमने क्योंकि पेड़ा बना के डाला था, बस लाइट सा आपने इसको प्रेस करना है ताकि ये थोड़ा सा एक पैन केक की शक्ल में आ जाए। ये देखें, एक और मैंने इसमें फ्राई पैन में डाला था। हल आराम से हल्के हाथ से इसको टर्न किया है और इस तरह से प्रेस कर दिया। अब दूसरी साइड से भी दोनों को मैं दो से तीन मिनट तक ऑयल में कुक करूँगी। ये देखिए जी, मैंने इसकी साइड टर्न कर दी थी और अभी भी ये लो हीट पर पक रहा है। बहुत ही प्यारा सा इसके ऊपर गोल्डन कलर आ जाएगा दोनों साइड पे, तो फिर हम इसको फ्राई पैन से निकालेंगे। इसको लो हीट पर इसीलिए पकाना है ताकि ये अंदर तक पक जाए। ये देखें कितना खूबसूरत सा एक साइड से इसको गोल्डन कलर आ गया। बिल्कुल इस तरह से गोल्डन कलर हमें चाहिए। ये देखें जी, दोनों साइड से ये अच्छी तरह से कुक हो चुके हैं, क्रिस्पी हो गए हैं। तो अब मैं इनको फ्राई पैन से निकाल लूँगी। ये देखें जी, इनको मैंने निकाल लिया है फ्राई पैन में से और अब मैं आपको वेजिटेबल वाले बनाकर दिखाऊंगी। सेम प्रोसेस करना है वेजिटेबल वाले के साथ भी। आपने थोड़ी सी क्वांटिटी लेनी है डो की और उसमें वेजिटेबल फिल कर देनी है इस तरह से। हर साइड से उसको रैप कर देना है, बाइंड कर देना इस तरह से ऑयल में उसको डाल देंगे। सेम प्रोसेस इसके साथ भी करेंगे, सेम इसी तरह से इसको फ्राई करेंगे दो दो तीन तीन मिनट हर साइड से। और फिर मैं आपको जब ये फ्राई हो जाते हैं फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए जी, मज़ेदार से दोनों hotteoks बिल्कुल तैयार हैं और ये शुगर वाले हैं और शक्कर और nuts वाले हैं। इसको आप सर्व कर सकते हैं, इसके ऊपर हनी डाल दें और बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही यम्मी है।
ये वेजिटेबल वाले हैं और आप इसके अंदर किसी भी चीज़ की अपनी पसंद से फिलिंग कर सकते हैं और मज़े मज़े से इसको खा सकते हैं। बहुत क्रिस्पी हैं, यमी हैं, टेस्टी हैं और इसको टाइम भी नहीं लगेगा आपको बनाने में। आपके घर में आपके बच्चे इस रेसिपी को बहुत पसंद करेंगे। आप उनको चिकन की फिलिंग वाले बना के दे सकते हैं, हेल्दी वेजिटेबल्स हैं वो फिलिंग दे सकते हैं। अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो please like करें, शेयर करें, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम फिर हाज़िर होंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।